गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? GYAANBAAZI के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। आज सीरीज नंबर थ्री का लेक्चर नंबर थ्री है। सुबह के नौ बज चुके हैं और उठने का नहीं जागने का वक्त हो गया है। गाइज, ये एक स्पेशल सीरीज है टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें हम SBI-CLERK, SBI PO और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं। इसमें जब तक SBI-CLERK की एग्जाम नहीं हो जाती, हम रोज ये ऑनलाइन सीरीज चलाते रहेंगे और इसमें रोज Current affairs के क्वेश्चंस आपको रेडीमेड मिलते रहेंगे। आपको बस इतना करना है कि अपनी नोटबुक में रोज ये सारे क्विज के क्वेश्चंस लिख के सॉल्व करने हैं मेरे साथ, और जितनी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी जा रही है उसको नोट डाउन करके रखना है। आप सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी पैरेलली चलने दीजिए, लेकिन जीके की तैयारी Daily current affairs की सीरीज में मेरे साथ करिए। रोज सवेरे बिल्कुल 40 मिनट के लिए, एटलीस्ट आधे घंटे के लिए, आई ट्राई कि सेशन जितना छोटा हो सके उतना छोटा करें। आप मेरे साथ सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते चलिए, राइट? तो चलिए, without wasting time let's start with today's work. Before we do that, GYAANBAAZI के अलग-अलग सोशल मीडिया अकाउंट से आप जुड़ सकते हैं। फिलहाल मैं Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram और यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हूं। ये उनके सोशल मीडिया एड्रेसेस भी हैं। अलग-अलग कंटेंट हर जगह अवेलेबल है। आप General Awareness की कोई भी एग्जाम दे रहे हों, आप मेरे सोशल मीडिया अकाउंट से जुड़ सकते हैं और उसका पूरा बेनिफिट ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज का काम शुरू करते हैं। Let's start with question number one. World Oceans Day is held annually on. विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व महासागर दिवस बताइए जरा। जून पांच, जून छह, जून आठ और जून सात। क्या लगता है भैया, क्या है इसका राइट आंसर? यहां पर राइट आंसर है जून आठ। तो फर्स्ट वाले का राइट आंसर है जून एट। ओके, हाँ, वैसे एक बात मुझे बताइए, दुनिया में कितने महासागर है? How many oceans are there in the world? There are total five oceans in the world. और कौन-कौन से याद करने के लिए एक कोड लेकर आया हूं, जरा ये कोड आप याद रखिएगा, इससे आपको बहुत इजीली याद हो जाएगा। ये ट्रिक याद रखिएगा, ट्रिक का नाम है पैसा। पैसा, रुपया पैसा वाला पैसा। पी से आएगा पैसिफिक, ए से आएगा आर्कटिक, आई से आएगा इंडियन, एस से आएगा सदर्न यानी दक्षिणी महासागर, और ए से आएगा अटलांटिक, अटलांटिक, राइट। ये है वो पांच महासागर, ठीक है। पैसा, पैसिफिक, आर्कटिक, इंडियन, सदर्न और अटलांटिक, राइट। कोई मुझे बता सकता है क्या इन पांच ओशंस में से टाइटैनिक जहाज कौन से ओशन में डूबा था? It was in Atlantic Ocean, Atlantic Ocean में डूबा था, राइट। और जरा एक इंफॉर्मेशन आपको और दे दी जाए इसी क्वेश्चन से रिलेटेड, जून वन, जून टू और जून थ्री, ये तीन दिन के इंपॉर्टेंस जरा मुझे एक एक करके बता दीजिए। आपको अलग अलग एग्जाम में स्पेशली क्लर्क लेवल पे इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। So what is the importance of June one, please लिखते चलिए जितने लोगों को नहीं पता। World milk day June one को मनाया जाता है world milk day. Then June two, इस दिन क्या है? Telangana formation day, Telangana formation day. Telangana उस दिन आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था। और जून थ्री उस दिन, इस दिन मनाया जाता है world bicycle day, world bicycle day, right. Clear है भाई, याद रहेगा ये। जरा हम अपना आंसर चेक कर लें। Yes, the right answer is June eight. Okay, shall we move ahead? चलिए अगले क्वेश्चन पर चले। As per the latest survey data on the National Tiger Conservation Authority NTCA, how many tigers died in India during the period between 2012 to 2019? NTCA के एक सर्वे के मुताबिक भारत में कितने शेरों की मृत्यु हुई 2012 से 2019 के बीच में? सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए 750, 750 टाइगर्स की डेथ हुई, राइट। एक बार आंसर चेक कर ले। Yes, the right answer is 750। यहाँ पर एक दो चीजें जरा बहुत जरूरी है आपको समझाना, तो वो मैं आपको क्लियर कर देता हूं दोस्तों। टोटल टाइगर्स इस वक्त भारत में, टोटल टाइगर्स जो लास्ट ईयर जो सर्वे हुआ था उसके हिसाब से ही बता रहा हूं, 2967 टाइगर्स इस वक्त इंडिया में हैं। ये फिगर जरूर याद रखना। और टाइगर्स की संख्या में भारत में थोड़ा इंप्रूवमेंट आया है, राइट। क्या आप मुझे बता सकते हैं सबसे ज्यादा टाइगर्स कौन से स्टेट में है? सबसे ज्यादा टाइगर्स इस वक्त है भारत में, नंबर वन पर है मध्य प्रदेश, नंबर टू पर है कर्नाटक, राइट। आपको मैं एक बहुत खूबसूरत नक्शा दिखा देता हूं, उससे आपको बाघों की संख्या भारत में कैसी रही है वो पता चल जाएगा। तो जरा ये देखिए, yes, state wise tiger population, total number of tiger is 2967। ये आप मैप देख सकते हैं। बीच में ये जो है 526, ये कहाँ का फिगर है? ये मध्य प्रदेश का है। उसके बाद 524, ये कहाँ का है? ये कर्नाटक का है।
उसके बाद तीसरे नंबर पर है 442। ये कौन सा स्टेट है गाइस? ये वाला, ये जहां पर मैंने पॉइंटर रखा है, इट इज उत्तराखंड। उसके बाद फोर्थ नंबर पर है महाराष्ट्र और फिफ्थ नंबर पर है तमिलनाडु। ये भारत में पांच ऐसे स्टेट है जहां सबसे ज्यादा टाइगर्स पाए जाते हैं, राइट। चलिए यहां तक का सारा पार्ट क्लियर हो गया, आगे बढ़े। Next question, when is the world tumour day marked? World tumour day कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन है हमारे सामने, first Sunday of June, June 8, June 7 and first Saturday of June. सही जवाब है option number B, June 8। Okay, June 8, very important question. यहां पर मैं जरा स्टार मार्क लगा देता हूं, ये क्वेश्चन जरूर याद रखना। ओके, अब आपको तीन तारीखें मैं और देता हूं, जरा मुझे ये तीन डेट्स के भी इंपॉर्टेंस बताना। जून 5 का इंपॉर्टेंस क्या है, मैंने शुरू के दो सेशन में करवाया है, प्लीज सेशन को मेरे ही चैनल पे जाकर आप चाहो तो पहले ही दिन से सब कुछ देख सकते हो, so that you shall have a perfect idea क्या क्या सिलेबस का पार्ट कवर हुआ है। जून 5, जून 6, जून 7। तो जून 5 को क्या है? वर्ल्ड एनवायरमेंट डे। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, आप लोग फुल फॉर्म लिखेंगे, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे। जून 6 को क्या है? कल ही बताया था, याद आया क्या? UN Russian language day, UN Russian language day. ये क्वेश्चन हमने कल जीके में किया है। और उसके बाद जून 7, जून 7 का इंपॉर्टेंस क्या है? World food safety day, world food safety day, right. I hope आपको जून 1 से लेकर 7 8 तक अब सब कुछ क्लियर हो गया है। इन सब के ऊपर एक एक मार्क के क्वेश्चन आ सकते हैं। So here we have our right answer June 8, आप नीचे देख सकते हैं। ओके, आगे बढ़े। Question number 4, the Ministry of Road Transport and Highway MORTH has launched a national awareness campaign on prevention of human and animal mortality on highways to reduce mortality on the road of both human beings and animals. The campaign has been launched in collaboration with which organization? Highway के ऊपर जानवर और इंसानों के जो हादसे हो जाते हैं उनको रोकने के लिए एक कैंपेन चलाया गया है। तो वो campaign ministry of road transport and highway वालों ने इनमें से कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ किया? यहां सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 यूएनडीपी। और यूएनडीपी वालों के साथ ये कार्यक्रम किया गया था। पहले तो आंसर चेक कर लें। Yes, UNDP is the right answer. आगे बढ़ने से पहले आपको जरा इन सब के फुल फॉर्म बताने होंगे मुझे, पहले से पता है तो जरा मेरे साथ रिपीट करिए और देखिए आपका और मेरा आंसर सही है या नहीं। यूएन का तो मतलब हर जगह यूनाइटेड नेशंस ही है, तो ये तो कॉमन ही है। ईपी का मतलब है एनवायरमेंट प्रोग्राम, ईपी का मतलब एनवायरमेंट प्रोग्राम। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं लेकिन आप फुल फॉर्म लिखें। यूनेस्को, यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है? यूएन का मतलब यूनाइटेड नेशन, उसके बाद educational scientific programme, sorry scientific and cultural organisation and cultural organisation. Then UNDP, UNDP का फुल फॉर्म क्या है? Development programme, United Nation Development Programme. And then the last one, UNICEF. What is the full form of UNICEF? United Nation International Children Emergency Fund, Children's Emergency Fund, right? ये याद रखना, चारों फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है और very important parts of United Nations. Okay, ये याद रहेगा आपको। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Question number 5, the World Food Safety Day is observed globally on which of these day? इनमें से किस दिन वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया जाता है? जरा मुझे बताइएगा। जून 7, जून 5, जून 6 और जून 8। The right answer here is option number A, it's June 7। June 7। Okay, answer एक बार चेक कर लें। Yes, we got our right answer, June 7। हाँ, जरा मुझे बताएंगे क्या ये फूड सेफ्टी जो है ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है? अगर आपको ऐसा ही कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि which ministry handles this food safety and all, तो ये आता है ministry of health and family affairs, ministry of health and family affairs, right. और मंत्री साहब कौन है यहाँ के? कॉमन नाम है हर्षवर्धन, बीजेपी के, माफ करना जरा, हर्षवर्धन, राइट। आई होप ये क्लियर हुआ आपको। फाइन। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 6, which centre organisation signed letter of intent LOI with Atal Innovation Mission AIM to promote innovation in India? Right, Atal Innovation Mission के साथ एक लेटर ऑफ इंटेंट इनमें से किसने साइन किया है? चार ऑप्शन है हमारे सामने। यहाँ सही जवाब है दोस्तों option number B, CSIR। The right answer is option number B, CSIR। Okay, हाँ, कोई मुझे बता सकता है क्या ये CSIR कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है? CSIR भारत में ministry of science and technology के अंतर्गत आता है। Ministry of science and technology. लिखते चल रहे हैं कि नहीं आप लोग? प्लीज ये सब लिखते चलिए, आपको क्वेश्चन घुमा फिरा के आ सकता है और एडिशनल जानकारी भी पूछी जा सकती है, उसके ऊपर भी कोई क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए you must know all this things, right. CSIR के प्रेसिडेंट कौन है इस वक्त? एनीबडी?
सीएसआईआर के प्रेसिडेंट हैं इस वक्त खुद नरेंद्र मोदी, राइट। और इस वक्त सीएसआईआर के वाइस प्रेसिडेंट कौन है? वो है हर्षवर्धन साहब, once again Harshvardhan. Okay, clear हुआ ये पार्ट आपको? एक बार आंसर चेक कर लें। Yes, Council of Scientific and Industrial Research. चलिए let's go to next question, question number 7। Healthy and energy efficient buildings is the initiative of EESL along with which agency or organization? Okay, यहाँ पर राइट आंसर है option number D, United States Agency for International Development, USAID. Okay, but इसमें एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए, और वो है EESL का फुल फॉर्म। प्लीज इसको लिख के रखिए जरा। EESL का फुल फॉर्म है energy efficiency services limited, energy efficiency services limited, right. ये सरकार की फुल्ली ओन्ड कंपनी है जो 2009 में खोली गई थी और ऑलमोस्ट इस कंपनी को 10 साल से ज्यादा हो चुके हैं, राइट। यहां तक सारी बातें क्लियर हैं, आंसर चेक कर लें। Yes, we got our right answer, USAID. Then चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पर। What is the theme of United Nation World Oceans Day 2020? वो जो क्वेश्चन नंबर 1 जहां से हमने शुरू किया था, वर्ल्ड ओशंस डे कब मनाया जाता है, अब ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है। ये पूछ रहा है कि उसका थीम क्या है, तो सही जवाब है उसका थीम है option number A, innovation for a sustainable ocean. Innovation for sustainable ocean. Guys, आपको एग्जाम में या इंटरव्यू में या किसी जीडी में या किसी आरसी पैसेज में ये वर्ड बहुत कॉमनली मिल जाएगा, सस्टेनेबल। 30 सेकंड लगेंगे, मैं आपको जरा ये समझा देता हूं ये है क्या, ताकि आपको क्लियरली पता चले। देखो, ऐसा है कि इंसान की जनसंख्या धरती पर इतनी बढ़ गई है कि हमने इतने अत्याचार मचाए हैं कि अब पृथ्वी पर बहुत सी चीजें ऐसी हैं जिसके वजह से पृथ्वी धीरे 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 खराब होती जा रही है। तो ये तय हुआ है कि पृथ्वी को अगर आगे बचा कर रखना है, नष्ट नहीं करना है, पर्यावरण बचा के रखना है, तो ऐसी ही चीजों का इस्तेमाल करना पड़ेगा जिससे पृथ्वी को कोई नुकसान ना हो, और उन चीजों को बोला जाता है सस्टेनेबल प्रोडक्ट्स या सस्टेनेबल थिंग्स, राइट। और इसी चीज को हम कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो आई होप आपको ये पार्ट समझ में आया, राइट। एक बार आंसर चेक कर लें। Yes, the right answer is innovation for sustainable development. यहां तक ठीक है भाई, कोई जल्दबाजी तो नहीं हो रही है या बहुत धीरे तो नहीं हो रहा है? कमेंट थ्रेड में प्लीज मुझे बताते चलिए, स्पीड कम ज्यादा की जा सकती है। Question number 9, what is the theme of World Food Safety Day?
वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे का थीम क्या है? यहां पर देखिए आप, world food safety day, right, चार ऑप्शन है हमारे सामने। राइट आंसर है option number C, food safety everyone's business. Food की सेफ्टी किसी एक की नहीं, सबकी जवाबदारी है, राइट। हाँ, यहाँ पर एक एडिशनल क्वेश्चन और लिया जा सकता है जिसके ऊपर एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चन आ जाते हैं। ये एफ एस एस ए आई का फुल फॉर्म क्या है, कोई बता सकता है? एनीबडी? इसका फुल फॉर्म है food safety and standards authority of India, authority of India. Clear हुआ ये? यहां तक सब कुछ क्लियर है? आंसर एक बार चेक कर लें। Yes, food safety everyone's business, fine. चलिए क्विकली चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर। Which state of India accounted for the highest number of tigers death during 2012-2019 as per the survey report of National Tiger Conservation Authority? वो जो टाइगर्स के ऊपर हमने क्वेश्चन किया था ना गाइस, जिसमें मैंने आपको बताया था कि मध्य प्रदेश नंबर 1 पर है, उसी बात को एक बार और दोहराना पड़ेगा। बाघों की मृत्यु में भी, यानी डेथ ऑफ टाइगर्स में भी मध्य प्रदेश ही नंबर 1 है। 2012 से लेकर 2019 तक मध्य प्रदेश में 31 टाइगर्स डाइड। दूसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में 19 टाइगर्स डाइड। तीसरे नंबर पर आता है कर्नाटक, कर्नाटक में 12 टाइगर्स डाइड। देन नंबर आता है उत्तराखंड का, यहाँ पर 10 टाइगरों की मृत्यु हुई। और लास्ट में आता है तमिलनाडु, जहां पर केवल 7 टाइगर्स की मृत्यु हुई। हालांकि ये केवल वेवल तो बोलना ही नहीं चाहिए, टाइगर्स की मृत्यु अपने आप में एक बहुत बड़ा नुकसान है, बट कंपेरेटिवली इन सबसे कम है, राइट। ये क्लियर हुआ आपको टॉप 5 डेथ के हिसाब से। यस, एक बार हम अपना आंसर जरा चेक कर लें। मैंने आपको बोला मेरा राइट आंसर है Madhya Pradesh. Yes, the right answer is Madhya Pradesh. Okay, I hope things are clear so far, so good. आगे बढ़े, question number 11। Which state union territory has launched India's first online waste management platform recently? इनमें से कौन से राज्य ने या केंद्र शासित प्रदेश ने अपना online waste management platform ready किया है? सही जवाब है आंध्र प्रदेश ने। The right answer is Andhra Pradesh. Now, दो दिन से हम चीफ मिनिस्टर कर रहे हैं, आज जरा मुझे गवर्नर्स के नाम बता देना तो इन सारे स्टेट्स के फटाफट रिवीजन भी हो जाएगी। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? लाल जी टंडन, लाल जी टंडन। ओके, ये नाम आपको पता होगा। Then West Bengal, West Bengal के कौन है? जगदीप ठाकुर, सॉरी धानकर, जगदीप धानकर।
Then third Gujarat, Gujarat के कौन है? आचार्य देवव्रत, आचार्य देवव्रत। और फोर्थ नंबर पर है आंध्र प्रदेश, इसके हैं विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन। राइट, ये क्लियर हो गया आपको, चारों गवर्नर याद रहेंगे। एक बार आंसर टैली कर लें। Yes, we got our answer, Andhra Pradesh. चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। Union government has announced no new schemes will be launch till. Bharat की सरकार ने ये डिक्लेयर किया अभी हाल फिलहाल में कि इनमें से किसी एक तारीख तक आने वाले वर्ष में कोई भी नई स्कीम को अनाउंस नहीं किया जाएगा ग्लोबल पेंडेमिक कोविड नाइनटीन के वजह से। सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, 31 मार्च 2021। तो 31 मार्च 2021 तक कोई स्कीम नहीं आने वाली है। एक तरीके से ठीक है क्योंकि वैसे ही काफी नुकसान हो चुका है। So let us check the answer. Yes, it's 31st of December 2021. Okay, let's go next. The US International Development Finance Corporation USIDFC is planning to invest in US dollar in Indian firms. Okay, एक अमेरिका की कंपनी है जिसका नाम है USIDFC, ये भारत में इन्वेस्टमेंट करना चाहती है, तो वो इन्वेस्टमेंट कितने रुपए का होने वाला है? सही जवाब है साढ़े तीन सौ million. Okay, it is going to be 350 million. क्या लेकिन 350 मिलियन डॉलर या रुपए? क्या ऑब्वियस सी बात है, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है dollar, it has to be dollar. Okay, clear हुआ ये? आगे बढ़े, एक बार आंसर चेक कर लें। Yes, it's 350 million. Next पे चलते हैं। NABARD provides rupees 270 crore as the special liquidity facility to which bank? इनमें से कौन सी बैंक को नाबार्ड ने लिक्विडिटी फैसिलिटी दी है 270 करोड़ की? पहले मैं आपको आंसर बता देता हूं, फिर ये लिक्विडिटी वर्ड क्या है जरा आपको समझा देंगे। यहां पर सही जवाब है option number B, Assam Gramin bank. Okay, answer एक बार चेक कर ले क्या? Yes, this is what we are having as a right answer. अब आपको एक चीज मैं बता देता हूं कि लिक्विडिटी का मतलब होता है दोस्तों पैसा, और लिक्विडिटी फैसिलिटी मतलब पैसे का फ्लो बढ़ाना चाहता है नाबार्ड। नाबार्ड उस बैंक को पैसे दे देगा और उस बैंक से सारे पैसे कस्टमर तक जाएंगे, राइट। तो लिक्विडिटी फ्लो और लिक्विडिटी क्रंच, ऐसे दो शब्द आपको अक्सर न्यूज़पेपर में या जीए की शीट में या इवन आरसी पैसेज में सुनने को मिल सकते हैं, तो याद रखना, राइट। यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं? किसी को कोई शिकायत, अभी तक कोई डाउट होगा तो प्लीज कमेंट्स थ्रेड में बताइए, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। ओके, हाँ चलिए let's go to next. ISRO has signed MOU with which institute for cooperation in space situational awareness astrophysics? इनमें से किस इंस्टीट्यूट के साथ इसरो ने अपना एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ये किसके साथ साइन किया है? सही जवाब है यहाँ पर एरीज। एरीज नाम का एक इंस्टीट्यूट है जिसके साथ इसरो ने अपना एक कोऑपरेशन जमाया है। ये एरीज का फुल फॉर्म भी जरा देख लें। एरीज का फुल फॉर्म है Aryabhatta research institute of observational science, of observational science. Guys एक बात याद रखना, फुल फॉर्म से प्लीज बोर मत होना, ये बहुत जरूरी है और ये एग्जाम में आते ही है, राइट। इसका आ, एक और पार्ट हम लिख लें, ये कहाँ है Aries? It is in Nainital और Nainital is in Uttarakhand, right. ये आप याद रखिएगा सारी बातें। ओके, हाँ, कोई मुझे बताएगा इसरो के फिलहाल चेयरमैन कौन है? इसरो के चेयरमैन है के शिवम और हेडक्वार्टर कहाँ है इसरो का? It is in Mumbai. Okay, यहां तक सारी चीजें क्लियर हो गई, आंसर भी एरीज है। Let's go to the next 16th। Who has been appointed as the UNADAP's Goodwill Ambassador to the Poor? इसमें किस किसका अपॉइंटमेंट हुआ है? यहां पर सही जवाब है option number A, Netra. Guys इस लड़की के बारे में जरा एक लाइन आपको बताना बहुत जरूरी है। अभी जस्ट तीन चार दिन पहले की बात है, रेडियो पे मन की बात बताते समय नरेंद्र मोदी ने एक व्यक्ति का जिक्र किया था, सी मोहन। सी मोहन मैसूर में एक हेयर कटिंग का काम करते हैं और उनकी बेटी है ये नेत्रा। ये जो नेत्रा आपको दिखाई दे रही है ऑप्शन में, it is she is the daughter of C Mohan. अब इनके जो डैड हैं वो एक सैलून चलाते हैं और उन्होंने नेत्रा के लिए पांच लाख रुपए इकट्ठा किए थे क्योंकि बेटी को सिविल सर्विसेज की एग्जाम देनी थी। नेत्रा ने अपने डैड को ये बोला कि मुझे ये पैसे नहीं चाहिए, ये सारे पैसे आप कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स और गरीबों की हेल्प करने में यूज करिए। उसने अपने डैड को कन्विंस किया और पांच लाख रुपए जितनी पूरी जिंदगी भर की कमाई थी वो सब कुछ कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स के लिए इन लोगों ने लगा दी। जब ये बात पता चली तो नेत्रा को खूब ज्यादा इज्जत मिली, खूब सम्मान मिला। और आप जानते हैं अब ये लड़की न्यूयॉर्क और जेनेवा में अपने इस पूरे काम पर एक स्पीच देने जा रही है, न्यूयॉर्क एंड जेनेवा, वहां से इनको इनवाइट भी कर लिया गया है। ओके, सो अगर आप दिल से कोई काम करते हैं तो क्या-क्या नहीं होता आपके लिए और क्या-क्या अच्छा आपके साथ हो सकता है, इसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल है।
Netra is the right answer, एक बार चेक कर लें। यस, और नेत्रा की आपको मैं एक तस्वीर भी दिखा देता हूं। She is Netra, ये देखा आपने? हाँ, अगर आप रियल हीरोज पसंद करते हैं जिंदगी में तो एक काम करिएगा, जरा नेत्रा का एक स्टेटस अपने सेलफोन पे रख लीजिएगा और इनको thank you बोलिएगा। पूरी जिंदगी भर की कमाई इन्होंने लगाई है अपने डैड की इसमें। ओके, और हम उम्मीद करते हैं कि इनका सिविल सर्विसेज का भी सपना जल्दी ही पूरा हो जाए। Right, let's move ahead. Question number 17, the hashtag I commit initiative launch on the occasion of World Environment Day, June 5, is headed by which public sector company? Which company? The right answer here is option number C. अभी अभी मैंने आपको बताया था energy efficiency services limited, right? और ये इसका भी राइट आंसर है, कंप्लीटली सरकारी company, 100% owned by government. Okay, चलिए लेट्स गो नेक्स्ट, आगे बढ़े। आंसर भी आ चुका है सी का। एटीन्थ पे चलते हैं। Which city has included in Delhi Katra expressway which is the part of Bharatmala Pariyojana? सड़कों को जोड़ने के लिए एक शानदार प्रोजेक्ट भारत में चालू हुआ है जिसका नाम है भारतमाला परियोजना, भारतमाला प्रोजेक्ट। तो उनमें इनमें से कौन सा शहर आ सकता है या आता है? सही जवाब है ए अमृतसर। ओके, आपको मैं जरा भारतमाला का एक नक्शा दिखा देता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा। ये मैप देखिए, ये भारतमाला का ही मैप है। आप देख सकते हैं कि गुजरात के गांधीनगर से, राइट, ये निकला है और वहां से होते हुए it has directly reached up to Srinagar. और श्रीनगर के बीच में ये देखिए जहां पर मैंने अभी कर्सर मैं घुमा रहा हूं, ये है अमृतसर। यहां से ये क्रॉस होता हुआ जा रहा है और फिर अरुणाचल प्रदेश वगैरह हर जगह आगे बढ़ता जा रहा है, राइट। तो ये क्लियर हो गया। आगे बढ़े, Question number 19, DPIIT has revised public procurement order to encourage Make in India initiative recently. DPIIT functions under which ministry? ये DPIIT कौन से मंत्रालय के अंदर आता है? सही जवाब है DPIIT आता है कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के अंदर, राइट। और भारत में कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर कौन है भाई? वो हैं पीयूष गोयल, पीयूष गोयल, राइट। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। आप मुझे जरा DPIIT का फुल फॉर्म भी बता देंगे सो that ये चीज भी हमेशा के लिए लॉक हो जाए। Department of promotion of industry and internal trade, internal trade, right. ये इतना लंबा चौड़ा फुल फॉर्म है। ओके, क्लियर हुआ? आंसर एक बार टैली कर लें। Yes, the right answer is question number 4। Okay, option number 4 I mean. और चलते हैं question number 20। This is the last question. Who has, who was appointed as the first ever brand ambassador of IIFL Finance? IIFL Finance के ब्रांड एम्बेसडर के पद पे किसको नियुक्त किया गया है, या फिर इसका ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है, कहने का मतलब ये है। सही जवाब है option number A, Rohit Sharma. एक बार चेक कर लें। यस, भारत के राइट हैंडेड बैट्समैन, धाकड़ बल्लेबाज Rohit Sharma. Okay, Mumbai Indian team भी उसमें भी यही है। ओके, सो ये रहे 20 क्वेश्चंस जिनका हमने आज पूरा प्रॉपर ड्रिल किया है। ओके, अगर आपको ये पूरी की पूरी पीडीएफ फॉर्मेट में आ, पूरे नोट्स चाहिए हैं जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किए, तो ये मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक है जहां पर आपको ये पूरे नोट्स मिल जाएंगे, यहां से आपको कलेक्ट कर सकते हैं। जो पिछले दो वीडियोस थे उसके भी नोट्स आपको वहीं टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, राइट। तो आशा करता हूं कि आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिल रहा है और रोज के Current affairs इसी तरह से मेरे साथ आप करते चलिए। आई प्रॉमिस यू, आपको State Bank of India clerk के अगर मेंस की उम्मीद है तो डेफिनेटली ये सीरीज आपके लिए खूब काम आ जाएगी। और जो बच्चे SBI PO की तैयारी कर रहे हैं, नो डाउट उनके लिए भी ये सीरीज बहुत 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 ज्यादा वैल्यूएबल है। आने वाले दिन में इसमें मैं सिलेबस के ऊपर वीडियोस, बैंकिंग अवेयरनेस के ऊपर वीडियोस और national national parks, wild life sanctuaries, authors, इन सारी चीजों को मैं कवर करता चला जाऊंगा। आप बस अपना लव एंड सपोर्ट बनाए रखिए, चैनल को subscribe करिए, share करिए, लाइक करिए और सबको इसका पूरा बेनिफिट दीजिए। आज के एपिसोड में केवल इतना ही। कल फिर एक बार मिलेंगे with some more relevant current affairs questions. Okay, till then good bye, thank you.